किसानों गरीबों के नेता हम सभी के स्वाभीमान के प्रतीक आदर्निये राहूल गांधी जी मन्द पर उपस्थित बिहार के पुर्व डिप्पी चीफ मिनिस्टर और नौजवानों के आसा और रोजगार के प्रतीक तेजस्वी प्रसाद यादो जी मुकेश साहनी जी आदर्निये मोहन प्रकास जी सकील खां साहाग मदन मोहन जाजी तारीक अनवर साहग बीमा भारती जी और यहां के कॉंग्रेस के और महागटबंदन के उमिद्वार अजीत सर्मा जी भागलपूर के सिल्क सिटी में हम आप सभी और सभी नेताओं के तरफ से आदर्निये राहूल गांदी जी का और तेजस्वी प्रसाद यादो जी का मुकेश साहनी जी का हिर्दय से स्वागत और अभिनंदन करते हैं मित्रों समय कम है राहूल गांदी जी को अमरोहा भी पहुँचना है हम सीधे तोर पर तेजस्वी प्रसाध यादो जी को आमंतित करते हैं कि कम समय में आके अजब सीधे आदर ने राहूल गांभी जी को आमंतित करते हैं लाहन ही जिनदाबाद सखी नवाज देश हरह सबता कई of direction what »ंच जिनदाबद सब्सक्राइब। नवाजश हर् देश कनेटा कैसा हो बेड ये बेड़ मुझाए मुहन प्रकाश जी, टेजेश्वी यादव जी, अकिलेश सिंग जी, शकील एमध खान जी, मुकेश सानी जी, हमारे गटबंदन के कैंडिडेट्स, श्री अधी अजीत शर्मा जी, जनाब तारिक अनुवर साहब, श्रीमती भीमा भार्ती जी, मुहम्मद जाविद साहब, और श्री जैप्रकाश यादव जी, गटबंदन के हमारे कार्यकर्ता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? चुनाओ है, और एक तरफ गटबंदन, कॉंग्रेस पार्टी, और इंडिया गटबंदन, और दूसरी तरफ, RSS, BJP, और हिंदुस्तान के 3-4 अरब पती, देखिए ये जो चुनाओ है, ये संविदान को बचाने का चुनाओ है, RSS के लोग, BJP के लोग संविदान को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं, लोगतंत्र को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं, और इंडिया गटबंदन, लोगतंत्र को और संविदान को बचाने की कोशिश कर रहा है, आज तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों को जो मिला है तलितों को पिछणों को आदिवासियों को जो मिला है वो सम्विधान से मिला है अगर सम्विधान खत्म हो जाएगा तो जो भी प्रगति हुई है गरीबों के लिए जो भी किया गया है वो सब बंद हो जाएगा मैं आपको दो-तीन उधारन देना चाहता हूँ, दो-तीन आकड़े देना चाहता हूँ आज हिंदुस्तान में 22 ऐसे लोग हैं जिनके पास उतना ही दन है जितना 70 करोड हिंदुस्तानियों के पास है आप सोचिए, एक तरफ 22 लोग दूसरी तरफ 70 करोड लोग हिंदुस्तान, नरेंद्र मोदी के हिंदुस्तान में 70 करोड लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जिनकी आमदनी 100 रुपे से कम है एक तरफ अंबानी अदानी देश का पूरगपूरा धन उनको दिया जाता है और दूसरी तरफ देश के गरीब लोग किसान, मजदूर, छोटे वियापारी और ये 10 साल से नरेंद्र मोदी जी कर रहे है कभी आपका ध्यान इदर ले जाएंगे कभी आपका ध्यान उदर ले जाएंगे और जब आप इदर उदर देखोगे नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान का धन वो ही 5, 10, 15 लोगों को पक्राते जाते हैं नाम आपने सुने है अदानी, अमबानी अदानी जी को देखिए हिंदुस्तान के सब एरपोर्ट सब पोर्ट पावर भिजली खदाने सोलर पावर, विंड पावर डिफेंस सारा का सारा नरेंद्र मोदी जी ने अदानी जी को पकड़ा दिया है तो अब सवाल उठता है हमारा गटवन्दन क्या करने जा रहा है देखिए, ये जो बीजेपी के लोग बोल रहे है कि इतनी सीटे आएंगे, उतनी सीटे आएंगे मैं सीधा बता देता हूं आपको, इनको एक सो पचास से जादा नहीं मिलने वाली है ये जो भी कहना चाहें कहलो, एक सो पचास से एक जादा नहीं आने वाली अब हमारा गटबंदन क्या करेगा, मैं आपको सीधा बता देता हूं देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने 22-25 लोगों का 16 लाग करोड रुपया करजा माग किया है 16 लाग करोड रुपया मतलब, जितना हमने किसानों का करजा माग किया था आपको याद होगा, याद है, याद है ना जितना हमने किसानों का करजा माग किया, अगर आप उसको 25 बार माग करो उतना पैसा नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के चार-पांच दस उदियोग पतियों को दिया है कड़गा माथ करके 25 साल का मंड्रेगा का पैसा उनका माफ हुआ है तो अब गटबंदन ने निन्ने ले लिया है जितना पैसा नरेंद्र मोधी ने अरब पतियों को दिया उतना ही पैसा इंडिया घटबंदन कॉंग्रेस पार्टी गरीबों को देने जा रही है हमारी पहली योजना महालक्ष्मी योजना हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब परिवारों के इनलिस्ट निकालेंगे हर परिवार में से एक महिला चुरी जाएगी और उस महिला के बैंक अकाउंट में सीधा कॉंग्रेस पार्टी साल का एक लाक रुपया महीना का 8500 रुपय डाल देगी खटा कट खटा कट हर महीने 8500 रुपय पैसा महिला के बैंक अकाउंट में जाएगा मगर परिवार के लिए उसका प्रयोग होगा दूसरी बात नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान को बेरोज़गारी का सेंटर बना रखता है जहां भी आप देखो किसी भी युवाज पूछो क्या करते हो कहते हैं तुछ नहीं करते दूसरी जी ने खतम कर दिया नतीजा यह है कि आज हिंदुस्तान में रोज़गार पैदा नहीं हो सकता अब जो अमीर घर के बेटे होते हैं रोज़गार के मार्केट में गुजने के लिए उनका तरीका होता है उनको एक साल की अप्रेंटिशिप मिलती है टेंप्रारी नौकरी मिलती है उनकी ट्रेनिंग होती है और उनको पैसा मिलता है मगर ये सुविदा हिंदुस्तान के बेरोज़गार युवाओं को नहीं मिलती अप्रेंटिशिप अरब पती के बेटे कर सकते हैं बड़े-बड़े अमीर लोगों के बेटे कर सकते हैं मगर हमारा जो युवाओं है बेरोज़गार युवाओं है वो नहीं कर सकता तो हमारी दूसरी युजना जिसको हमने पहली नौकरी पक्की कहा है अब पहली नौकरी पक्की का मतलब बता देता हूँ हिंदुस्तान के सारे के सारे ग्रैजुएट डिप्लोमा होल्डर्स सारे के सारों को हमें का अधिकार देने जा रहे हैं अप्रेंटिशिप का अधिकार ताली बजाओ थोड़ो और अभी मैं आपको समझाऊंगा फिर देखना अप्रेंटिशिप का अधिकार मतलब हिंदुस्तान के हर युवा को पहली नौकरी का अधिकार हमारी अगली सरकार देने जा रही है जैसे मन्रेगा में रोजगार का अधिकार दिया वैसे ही हम ग्रैजुएट को पहली नौकरी का अधिकार देंगे पहली नौकरी का अधिकार का मतलब हिंदुस्तान के सारे के सारे ग्रैजुएट होल्डर डिप्लोमा होल्डर उन सब को एक साल के लिए अप्रेंटिशिप मिलेगी एक लाग रुपे साल का 8500 रुपे महीने का खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट उनके भैंका उपकाउंट में जाएगा उनकी ट्रेनिंग होगी और अगर पहले साल उन्हेंने अच्छा काम किया तो उनको पर्मनन नौकरी मिलेगी ये जो अप्रेंटिशिप वाली नौकरिया होंगी ये प्राइवेट सेक्टर में होंगी पब्लिक सेक्टर यूनिट में होंगी सरकार में होंगी तो करोणो युवाव को ट्रेनिंग मिलेगी हिंदुस्तान को एक वर्क फॉर्स मिलेगी ट्रेंड वर्क फॉर्स मिलेगी और हमारे युबा है जो आज सडकों पे घूम रहे हैं इंस्टाग्राम फेस्बुक देख रहे हैं उनके बैंक अकाउंट में इस साल का एक लाग रुपिया आठ अधार पांच्छा रुपिया महीने का ठका ठका ठक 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 हमारी सडकाई डालेगी आपने देखा होगा किसान नरेंद्र मोधी के खिलाफ खड़े हैं वो गलत कानून लाए किसानों के खिलाफ काले कानून लाए किसान खड़े हुए इंडिया गटबंदन वाली पार्टी खड़ी हुई और नरेंद्र मोधी को वो कानून रद करने पड़े अब हम किसानों को दो guarantee दे रहे हैं सबसे पहले अगर नरेंद्र मोधी अरफ पतियों का करदा माउग कर सकता है तो Congress Party किसानों का करदा माउग करने जा रही है India गज़बन्दन Congress के साथ करदा माउग करने जा रहा है और दूसरा बाकी लोगों को अपने products के लिए सही दाम मिलता है बड़ी-बड़ी company मारकेट में जो भी बेचती हैं उन्हें सही दाम मिलता है किसान को सही दाम नहीं मिलता किसान सिरफ minimum support price अपने अनाज के लिए धान के लिए सही दाम मांग रहा है हम हिंदुस्तान के किसान को guaranteed कानूनी minimum support price देने जा लिए मार्केट ट्रेट मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलेगी सही दाम उसको मिलने जा रहा है और आखरी बात आपसे कहना चाहता हूं नरेंद्र मोदी ने सेना के खिलाफ हिंदुस्तान के खिलाफ अगनीवीर योजना लागू की है ये योजना हिंदुस्तान के किसी युवा को नहीं अच्छी लगती जैसे हमारी इंडिया गटबंधन की सरकार आएगी ये अगनीवीर योजना को उठा के हम भार पेक देंगे कै इसकी कोई जरूराद नहीं है हिंदूस्तान को दो तरीके के शहीद नहीं चाहिए एक शहीद चाहिए एक तर्फ़ीक के शहीद चाहिए शहीद का दर्था सब को मिले पेंशन सब को मिले कैंटीन सब para बिले दो अलग अलग तरीके के जवान नहीं चाहिए हमें इसलिए अग्निवीर योजना को उठाके फेक देंगे जैसे पहले होता था वैसे करेंगे इन्होंने पांच अलग तरीके के जीएस्टी बना रखी है ये जीएस्टी को हम बदलेंगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा और आखरी बात हमारे जो मन्रेगा का काम करते हैं आशा अंगनवारी का काम करते हैं सीधा मैं आपको बता देता हूँ जो आशा और अंगनवारी का काम कर रहे हैं उनकी जो आमदरी है उसको हम दुगना करने जा रहे हैं और जो मिनमम वेज हैं हिंदुस्तान में उसको हम 400 र पैता बनाने जा रहे हैं मन्रेगा तुरों को चार सो रुपए मिलने जा रहा है अब आप हमारे जो पांच कैंडिडेट्स हैं अजीच चर्मा जी तारिक अन्वर साहब विमा भारती जी जावेद साहब और जैप्रकाश याजब जी का पूरा समर्तन कीजिए बारी बहुमत स इनको जिताईए और इंडिया गद्बंधन की आप सरकार बनाईए आप सब का दिल से धनेवाद नमस्कार जैप्रमानित करने के लिए जिलाद ध्यक परवेद जमाल सहाब चंशेखर यादब जी राजेश सिंग जी राजेश मिस्रा जी परवीन सिंग उस्वाहा जी अमित हाथें उपर उखी होने चाहिए जोर्दार तालियों के साथ स्वाज़त करते रहे साथ आपका शिरोग इंतमाब और जो हमारे परतियाशी है उनको निस्ची तोर पर मिलना चाहिए बिहार के लोग प्रिये नेता पुर्ग मुकमंत्री के जस्वी प्रसाद यादो जी से हाथें चाहिए उम्मीद्वार हमारे तारीक साहब है और पूर्लिया से उम्मीद्वार बीमा भारति जी है इस बार जो दूसरा प्रेस का जो चुना होने जा रहा है आशा है आशा यह काई कर आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को जाल से अदर शेयर करें लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपकी राय क्या है और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनली तक सब्सक्राइब अब टूंत इसको सब्सक्राइब उसको और पैल आइकन भी दिवा देजिए रताकि अगली और भी अपलोड नोपार कर अबशन पैंडेक्शन पोसमिए और अगर आपने हमारा पैस्टीजिए